pm kisan samman nidhi yojana में ई केवाईसी को सरकार ने मैंडेटरी कर दिया गया है। जो इस योजना का सालाना छः हज़ार रुपये लेना चाहता है उस किसान को ई केवाईसी करानी होगी, लेकिन सरकार किसानों के साथ खिलवाड़ कर रही है। जी हाँ किसान भाइयों, पीएम किसान योजना में ई केवाईसी के ऑप्शन को ऐड हुए बीस से पच्चीस दिन हो चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई भी किसान सही से ई केवाईसी नहीं कर पा रहा है। सरकार बोल रही है कि सभी किसानों को ई केवाईसी करनी होगी, लेकिन किसान ई केवाईसी किस तरह से करे? ना ही तो सीएससी सेंटर में सही से ई केवाईसी हो रही है, ना ही मोबाइल से ई केवाईसी हो रही है, तो किसान किस तरह से ई केवाईसी करे? और सरकार ने साथ में पीएम किसान योजना की अगली किस्त की भी घोषणा कर दी है। एक जनवरी 2022 को पीएम किसान योजना की अगली किस्त मोदी जी जारी करने वाले हैं। और किसान ई केवाईसी किस तरह से कर सकते हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं वो परेशान हैं। ई केवाईसी जब भी करने की सोचते हैं तो वहाँ पर उनके मोबाइल पर ओटीपी नहीं आ रहा है। जी हाँ किसान भाइयों, अगर आप भी ई केवाईसी करना चाहते हैं अपने मोबाइल से तो कुछ समय पीएम किसान योजना की वेबसाइट सही से वर्क करती है। कई बार ई केवाईसी आपकी सक्सेसफुल हो जाती है, लेकिन बहुत सारे किसान हैं जो ई केवाईसी नहीं कर पाते, उनका या तो इनवैलिड ओटीपी बता रहे हैं या फिर उनके मोबाइल पर ओटीपी नहीं आ पाता। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँ तो मैंने जब पीएम किसान योजना की इसके बारे में बात की, जो पीएम किसान योजना के अधिकारी हैं, जो पीएम किसान योजना में हेल्पलाइन नंबर दिए जाते हैं, वहाँ पर मैंने अपने स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल के अधिकारियों से बात की। उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पर पीएम किसान योजना का एक टेक्निकल इशू है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। हालांकि ये सही बात है कि टेक्निकल इशू में अधिकारी कुछ भी नहीं कर सकते, लेकिन पीएम किसान योजना की वेबसाइट इस तरह से वर्क करेगी ये किसी ने नहीं सोचा था, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे करोड़ों किसान ऐड हैं और उन किसानों का इस तरह से यहाँ पर परेशान रहना पीएम किसान योजना के लिए बहुत ही बड़ी खबर है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर आप जैसे इस ऑप्शन पर आओगे ई केवाईसी करने के लिए, तो यहाँ पर बेसिकली इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देने वाला है। यहाँ पर किसानों के लिए सरल करने के लिए यहाँ पर आपको कैप्चा का ऑप्शन हटा दिया गया है। सीधा यहाँ पर किसान को आधार नंबर डालना होता है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ आप ई केवाईसी किस तरह से कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पर आधार नंबर डाल लेता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। तो किसान भाई बहुत बार इस तरह का एरर आ जाता है, तो आपको इस वेबसाइट को रिफ्रेश करना होगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बहुत सारे किसानों को प्रॉब्लम कर रही है, तो यहाँ पर आप एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा। फिर ये आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालने होंगे जो आपके आधार कार्ड में है। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको गेट मोबाइल ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर किसानों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पर किसान आपको दो से तीन मिनट वेट करना होगा। यहाँ पर मैं दो से तीन मिनट जैसे वेट करूँगा तो यहाँ पर मेरे मोबाइल में कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर किसान भाई मैंने दो से तीन मिनट वेट किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस मेरे मोबाइल में आ चुका है। यहाँ पर बताया जा रहा है OTP has been sent your registered mobile number. तो यहाँ पर आपके भी इस तरह का पेज आने वाला है और यहाँ पर अब आपको ओटीपी के लिए वेट करने के लिए बोला गया है कि अब आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा।
तो किसान भाई मैंने अभी तक वेट कर लिया, यहाँ पर मेरे मोबाइल में अभी तक ओटीपी नहीं आया है। तो इसके बारे में बता दूँ, जब अधिकारियों से बात की गई तो उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पर एक टेक्निकल इशू है। यहाँ पर जब भी ट्रैफिक कम होती है या फिर जब रात के समय आप ट्राई करते हैं तो यहाँ पर ये वेबसाइट बिल्कुल क्लियर होती है, तो वहाँ पर आप आसानी से ई के कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर ज़्यादा ट्रैफिक होने की वजह से यहाँ पर आप ई के नहीं कर पाओगे। और दूसरे में बता दूँ, पीएम किसान योजना की अगली किस्त की घोषणा हो चुकी है। तो मैं बताना चाहूँगा अगली किस्त सभी किसानों को दी जाएगी। यहाँ पर ई के को इस किस्त में है वो मैंडेटरी नहीं किया गया है। अगली किस्त में हो सकता है कि आपको नहीं दी जाए, लेकिन अगर आप ई के नहीं कर पा रहे हैं तो आप ई के है वो एक जनवरी के बाद आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर ट्रैफिक है वो कम हो जाएगा और धीरे धीरे ई के वाई सी सभी जगह स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर मैं आपको जैसे ही कोई नया अपडेट ई के वाई सी को निकल कर आता है तो मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। जब भी ई के वाई सी बिल्कुल अच्छी तरह से स्टार्ट हो जाती है तो मैं आपको अपडेट दूंगा। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद किसान भाई, मिलते हैं अगले वीडियो में।